Given below are two statements. Statement one, nickel is being used as the catalyst for producing syngas and edible fats. इसमें दो दो डिफरेंट चीज दी हुई है। Statement two, silicon forms both electron rich and electron deficient hydrides. देखो इसमें एक चीज मैं आपको बताना चाहूंगा कि एनसीईआरटी के अकॉर्डिंग जो निकिल है, यानी जब सिन गैस आपकी प्रोड्यूस होती है, राइट, मैंने आपको बताया था कि C plus H two O, तो C O plus H two बन रहा है। इसमें निकिल कैटलिस्ट एनसीईआरटी के अकॉर्डिंग नहीं यूज होता, नॉट यूज्ड, समझ में आपको, ठीक है। लेकिन जो निकिल कैटलिस्ट है वो यूज होता है the hydrogen of vegetable oils, ठीक है, और वनस्पति वगैरह बनाने में, मतलब एडिबल फैट्स, समझ आया। यानी जब जो वेजिटेबल ऑयल्स हैं उनका आप हाइड्रोजनेशन करते हो in the presence of nickel, ठीक है, तो आपको क्या मिलता है, एडिबल फैट्स, जैसे हम जो खा सकते हैं, ठीक है, यानी जैसे वनस्पति घी वगैरह। तो अगर आप एनसीईआरटी के अकॉर्डिंग देखोगे तो स्टेटमेंट, ओवरऑल स्टेटमेंट इनकरेक्ट है, समझ आपको। मतलब सिन गैस नहीं बना, यू, में नहीं यूज होता, वाटर गैस में यूज होता है। हालांकि सिन गैस को कभी-कभी आप वाटर गैस बोल देते हो, लेकिन अलग-अलग है, स्पेसिफिकली मेंशन नहीं किया है। तो अब देखिए मैं आपको कंसेप्ट बता रहा हूँ साफ, है ना। तो एनसीईआरटी के अकॉर्डिंग तो इसमें क्या है कि सिन गैस नहीं बनता, एडिबल फैट्स में निकल यूज हो जाता है, तो इसका स्टेटमेंट इनकरेक्ट होना चाहिए। लेकिन जो एनटीए ने आंसर की दी है इस स्टेटमेंट को करेक्ट बोला हुआ है, ठीक है। तो इसमें थोड़ा सा आप देखें एक बार, थोड़ा कंफ्यूजन हो सकता है, लेकिन कंसेप्ट ये है एनसीईआरटी के अकॉर्डिंग ये है, ठीक है। तो वैसे तो होना चाहिए कि इनकरेक्ट स्टेटमेंट, बट एनटीए के according this is correct statement. Statement two, silicon forms both electron rich and electron deficient hydride, this is completely incorrect. तीन टाइप के हाइड्राइड्स होते हैं या मॉलिक्यूल जो हाइड्राइड्स होते हैं, जैसे एक तो इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट हो गया, ठीक है, एक हो गया इलेक्ट्रॉन रिच हो गया, और एक होता है इलेक्ट्रॉन प्रिसाइज, ठीक है। नाउ इलेक्ट्रॉन जो डेफिशिएंट है वे होते हैं जैसे जो नॉर्मल आपका जो लुईस स्ट्रक्चर बनता है उसमें इलेक्ट्रॉन्स की कमी हो जाती है और कुछ ब्रिज, ब्रिज, ब्रिजिंग वगैरह करके आपके कंपाउंड बनते हैं। जैसे, अ, B two H six diborane का स्ट्रक्चर देखा होगा आपने, मैंने भी वीडियोस पे बहुत बार बताया हुआ है, तो राइट, जो पी ब्लॉक की वीडियोस बताई है, जो डाइबोरेन है तो उसमें क्या है कि इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट है और ये शेयर करता है इलेक्ट्रॉन्स, ठीक है। तो जो हाइड्राइड है इसका इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट, इलेक्ट्रॉन रिच जैसे, आ, हो गया कि जिसमें लोन पेयर्स रह जाते हैं एंड में। शेयरिंग तो होगी, पूरा लुईस स्ट्रक्चर बन गया, उसके बाद भी इलेक्ट्रॉन्स बच जाते हैं। जैसे लोन पेयर्स वगैरह जिसमें रहते हैं, जैसे अमोनिया हो गया एच में हो गया ऑक्सीजन के ऊपर राइट एच सी एल देखोगे तो इसके ऊपर इलेक्ट्रॉन्स है तो ये इलेक्ट्रॉन रिच हो गए, ठीक है? इलेक्ट्रॉन प्रिसाइज है जिसमें एग्जैक्ट नंबर जितने ज़रूरत है उतने ही इलेक्ट्रॉन्स है, इसके अलावा ना तो कम है ना ही ज़्यादा है। जैसे हाइड्रोजन हो गया सी टू एच सिक्स हो गया, ठीक है, तो ये हो गया, समझ में आया? नाउ जो इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट हैं जनरली लुईस एसिड्स की तरह बिहेव करते हैं क्योंकि इन्हें इलेक्ट्रॉन चाहिए होते हैं, ठीक है। और जनरली ग्रुप जो थर्टीन है उसमें बहुत ज़्यादा इसमें ये बनाते हैं इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट हाइड्राइड्स। जो इलेक्ट्रॉन प्रिसाइज है आपका ग्रुप 14 है जैसे वो है ना, ग्रुप 14 के इलेक्ट्रॉन प्रिसाइज बिल्कुल एग्जैक्ट नंबर करेक्ट नंबर का है, ठीक है। ना सिलिकॉन किसमें आता है, ग्रुप 14 में आता है, ठीक है। तो और ये सेम बिल्कुल प्रिसाइज इलेक्ट्रॉन बनाता है हाइड्राइड, इलेक्ट्रॉन रिच और इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट नहीं। तो statement two is incorrect. Now ये तो सही है एकदम इसमें, लेकिन ये एनटीए अकॉर्डिंग मैं आंसर बता रहा हूँ। वैसे तो आपका जो एनसीईआरटी के अकॉर्डिंग देखोगे तो बोथ स्टेटमेंट्स आर इनकरेक्ट, लेकिन एनटीए की आंसर की के अकॉर्डिंग क्योंकि इन्होंने सिन गैस को भी मान लिया है तो इसमें option number four is your correct answer. तो आई होप गाइज आपको ये समझ में आया होगा। मैंने आपको सब कुछ समझाने की कोशिश करी है कि क्या हो सकता है।